नमस्कार, मैं हूं सत्यम और आप मुझे देख रहे हैं silk tv पर। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है और इसी को लेकर मैं आज चर्चा में हूं kahalgaon विधानसभा के सिलहन खजूरिया पंचायत के मुखिया सुभाष चंद्र भगत के घर, और इनसे बात होगी विकास के मुद्दे पर। ये जाना जाएगा कि इनके विधानसभा में किन किन चीज़ों की कमी है और क्या-क्या विकास कार्य जरूरी है। तो सबसे पहले सर, आपका silk tv पर स्वागत है। चूँ-
प्रणाम silk tv के दर्शकों को।
चूँकि विधानसभा चुनाव नज़दीक है और जितने भी प्रत्याशी हैं वो इसको लेकर अभी से तैयारियां शुरू कर चुके हैं। आप बताइए कि जो अभी के पर-, जो अभी के विधायक हैं, विधानसभा kahalgaon विधानसभा के जो अभी के विधायक हैं, उनके द्वारा किया गया कार्य उनके कार्यकाल में कैसा रहा, और यदि खराब रहा तो आप यदि वि-, वि-, जीतते हैं, आपको यदि जनता विजयी बनाती है तो आप विकास कार्य में क्या-क्या करेंगे?
सर्वप्रथम तो मैं बता दूं अपने बारे में कि मैं विकास के नाम से जाना जाता हूं और विकास करना ही मेरा मुख्य मुद्दा है राजनीति में आने का। मैं 2001 में जब मुखिया बना था तो उस समय हम लोग जो है थैले में थैले में अपना जो है जूता और चप्पल करते थे साहूपड़ा मोड़ पर, और वहाँ से 6 किलोमीटर हम लोग जो है सिलहन खजुरिया पैदल आते थे। यहाँ से कोई भी आवागमन जो है, कोई यातायात का साधन नहीं था, लोग को पैदल जाना पड़ता था। बीमार लोगों को खाट पर मैंने एम्बुलेंस के जगह खाट पर जो है कंधे पर लो-, ला-, लाद के जो है लोग ले जाते थे, वहाँ तक पहुँचाते थे। बनने के बाद जो है एक साल के अंदर जो है हमारी गाड़ी साहूपड़ा से जो है सिलहन खजुरिया आने लगी थी, और उस समय मुख्यमंत्री राबड़ी देवी थी और हमारे विधायक महोदय विधानसभा अध्यक्ष हुआ करते थे। लेकिन उनका हमारे सिलहन खजुरिया पंचायत में कोई भी योगदान विकास के प्रति नहीं रहा। जहां तक विकास होने की बात रही, हमेशा अवरोध करने का प्रयास किए। अभी भी एक जो है आपका एक पंचायत सरकार भवन मेरे यहाँ बनना था, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हम लोग बॉर्डर पर हैं, यहाँ से sanhola सब सभी पंचायत से ज़्यादा दूरी हम लोगों को पड़ता है, चूँकि लास्ट में हम लोग पड़ते हैं 18वां पंचायत में। ज़रूरी यहाँ सरकार भवन बनना था, लेकिन उन्होंने लेटर में लिख के धुआबे और अपने गांव और जो है ताड़र का लिख के दिया, जिसके कारण जो है हमारा रुक गया। कुछ लोगों से एप्लीकेशन लेना लिवाते हैं। लोकसभा चुनाव में उनके मन मुताबिक काम नहीं करने के कारण जो है बहुत तरह का जो है हम लोग को जो है दबाव झेलना पड़ता है। दहशत की राजनीति जो है हमारे यहाँ 45 साल तक एक ही पार्टी एक ही दल के नेता जो है बार-बार करते रहे। कभी जो है इस बार लास्ट है ये बोल करके जो है लोगों को जो है बुड़बक बनाए, मोहित होकर लोग, लोग जो है सोचा चलो अंतिम है वोट दे दें, लेकिन फिर इस पाँच वर्षीय जो है लोग साफ ठगे गए। कोरोना महाकाल में जो है वैसे महामारी में दोनों पिता पुत्र दोनों नदारत रहे।
तीन महीना के बाद जब लॉकडाउन वन हुआ तो उसमें जो है उनके सुपुत्र आए और हमारे यहाँ बेल, ग्राम बेलडिहा में क्रिकेट टूर्नामेंट हो रहा था, उसको बढ़ावा देते हुए शील्ड बांटने का काम किया, जो कि लॉकडाउन का सरासर उल्लंघन था। प्रशासन भी जो है लगभग जब विधायक वो है तो ऑटोमेटिक है, उनका ही बात सुनती है। उसमें जो है हम लोग ग्रसित होते हैं, विकास का कार्य जो है अवरुद्ध होता है।
चलिए, विधानसभा चुनाव को लेकर जो मुद्दा है वो सिर्फ और सिर्फ विकास का है। हर राजनीतिक पार्टी के प्रत्याशी जो है विकास के मुद्दे पर ही अपने चुनाव को लेकर तैयारियां कर रहे हैं। आपकी जो तैयारियां हैं वो किन मुद्दों को लेकर है और क्या-क्या हथकंडा आप अपना रहे हैं आगामी चुनाव को लेकर?
सर्वप्रथम तो मैं बता दूं कि हम बनिया जाति से आते हैं और हमारी छप्पन उपजातियां हैं और अभी हम हम लोगों को कभी भी जो है राजनीति में हम लोग को स्थान किसी भी बनिया को नहीं मिलता है। संख्या के अनुपात में बहुत कम जो है अधिकार मिलता है, लेकिन इस बार हम लोग पूरा यूनाइट हैं। हम लोग छप्पन जाति मिल के जो है पूरा वैश्य समाज जो है अपने अधिकार के लिए लड़ेंगे। विधानसभा संयोजक के रूप में कहल kahalgaon विधानसभा का मुझे बनाया गया है। मैं समूचे बनिया वर्ग को यूनाइट करने के लिए कार्यरत हूँ।
तो आप कहीं ना कहीं जाति समीकरण कर मतों का ढेर लगाएंगे। आपका ये हथकंडा है कि आप चाह रहे हैं कि जैसे कि राजनीति में बनिया समाज को जगह नहीं मिल रहा है और आप चाह रहे हैं कि आप सबको एकजुट कर कहीं ना कहीं उनके मतों से विजयी पाएंगे। मैं जानना चाहूँगा, आप दो टर्म मुखिया रह चुके हैं अपने पंचायत की, सिलहन खजूरिया पंचायत में आप पहले भी मुखिया थे और इस बार फिर से आपका ये दूसरा टर्म है मुखिया का। जो विकास कार्य आपके समय काल में हुआ उस विकास कार्य पर थोड़ा प्रकाश डालें आप।
सबसे पहले तो हम बता दें कि मेरे यहाँ सबसे ज़्यादा पानी का प्रॉब्लम है। शुरू से ही प्रॉब्लम रहा था। एक बेलडिहा गांव है मेरा, वहाँ झारखंड से लोग जो है पानी लाते थे बैलगाड़ी पर लाद के। लोग मेहमान घर में आने के बाद बोलता था कि खाना तो देंगे लेकिन पानी नहीं मांगिएगा, चूँकि पानी मेरे यहाँ नहीं है। और पानी वो लोग जो है कुआं से किसी तरह निकाल के वो गंदा पानी वही पीता था वो लोग, या नहीं तो फिर झारखंड से लाता था। काफ़ी मेहनत कर एक महीना तक प्रयास कर जो है हम उस बेलडिहा के धरती पर पहाड़ को चीर के पानी पिलाने का काम जो है 2001 में ही कर चुके हैं। और इस चार साल के अवधि में जो है बारह वार्ड मेरा पड़ता है, गांव पंद्रह पड़ जाता है टोला, इसलिए पंद्रह जगह जो है हर घर नल जल का कार्य पूरा कर दिए हैं। लगभग जो है हर गली नली जो है लगभग बन चुका है। एक आध जो बाकी है वो जो है एक आध साल, एक साल मेरे पास समय है अभी नौ महीना, नौ महीना में उसको हमको पूरा कर देना है।
चलिए, अगर kahalgaon विधानसभा की बात होती है तो जो सबसे विकराल समस्या मेरी नज़रों में है वो है एन एच अस्सी की, क्योंकि जो जर्जर स्थिति एन एस एन एच अस्सी की है उसको लेकर काफ़ी परेशानी होती है यात्रियों को। कई दफ़ा जाम ऐसा भयंकर लगता है कि दिन दिन भर जाम लगा रह जाता है। तो ये जो विकराल समस्या है जो kahalgaon विधानसभा में सबसे आगे है, मुझे लगता है यदि आप समस्याओं का निराकरण करने निकलेंगे तो एन एच अस्सी की जो समस्या है वो सब सर्वप्रथम आएगी आपके सामने। तो एन एच अस्सी की समस्या को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
निश्चित रूप से एन एच एट्टी जो है, एट्टी जो है अधिकारी और नेताओं का जो है लूट का एक साधन बना हुआ है, जिसमें पब्लिक जो है मर रहा है। अगर मान लीजिए जनता मुझे चुनती है तो मैं निश्चित रूप से पहला काम एन एच एट्टी को सुधारने का प्रयास करूंगा। सरकार से मांग करूंगा, नहीं होगा तो धरने पर बैठ जाऊंगा। सरकार को निश्चित रूप से सुनना होगा। उसका सबसे पहला मुद्दा है मेरा कि यह kahalgaon से लेके sabour तक जो है अतिक्रमण मुक्त हो, दोनों तरफ रोड से जो इंक्रोच किया गया है, ठेला लगा दिया जाता है, पत्थर लगा दिया जाता है, वो हट जाएगा। जैसे वो हटेगा तो गाड़ी जो है जाम तो कम से कम नहीं होगा। रही बात रोड की, रोड में गड्ढा होने का, तो इसका क्वालिटी ही इतना रद्दी रहता है और इसका एस्टिमेट लो क्वालिटी का बनाया जाता है, जबकि जो है काफ़ी वज़न की गाड़ी गाड़ियाँ चलती है तो उतने गज वज़न की गाड़ियाँ के लिए जो रोड अप्रूव्ड है उस रोड को बनाने के बाद किसी भी परिस्थिति में रोड जो है नहीं डैमेज होगा।
तो kahalgaon एन एच अस्सी की जो समस्या है ये सर्वप्रथम है, लेकिन इसके बाद यदि जनता आप पर यकीन करती है, आपको अपना कीमती मत देती है और विजयी बनाती है, आपकी नज़रों में जो समस्या है जिसका निराकरण आप सर्वप्रथम करना चाहेंगे वो क्या है?
सड़क तो मेन मुद्दा है ही। इसके बाद जो है शिक्षा सबसे बदतर स्थिति में अभी चल रहा है। शिक्षा के ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। हम सबसे पहले शिक्षा के ऊपर ध्यान देंगे। दूसरा जो है किसान का खेतों का सिंचाई जो है नहीं हो पाता है। किसान का किसान बेहाल हैं, मेरे यहाँ भूखों मर रहे हैं, सभी दिल्ली गुजरात कमाने जाते हैं। उसका कारण यही है खेत में उपज नहीं होता है, एक साल पानी पड़ता है, दूसरे साल नहीं पड़ता है। इसलिए हर खेत पानी पहुँचा, हर घर नल जल जल पहुँचाना नल का, ये जो है मेरा पूरा हो चुका है। अगर हम विधायक बनते हैं या मुझे जो है उसकी जवाबदेही अगर जनता मुझे देती है तो निश्चित रूप से मैं हर खेत में पानी पहुंचाने का काम करूंगा।
आपने कहा जो राजनीतिक हथकंडा आप इस बार चुनाव में अपना रहे हैं जीतने के लिए वो है जाति समीकरण। कहीं ना कहीं स्वजातियों का वोट एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है, लेकिन यदि आप कल विधायक बनते हैं तो क्या उस चीज़ का फायदा सिर्फ स्वजातियों को मिलेगा या फिर आपके विधानसभा क्षेत्र के हर एक एक जनता को मिलेगा?
नहीं, उसके लिए हम चर्चित हैं। मेरा विधान ग्राम सभा चुनाव में भी मेरा मेन मुद्दा था, सबका साथ सबका विकास। आंख बंद करके ये हम नहीं देखते हैं कि कौन वोट दिया या नहीं दिया, हर व्यक्ति का हम काम करते हैं, बशर्ते कि वो उस चीज़ के लेने का नीडी हो।
तो कहीं ना कहीं आप यदि विधायक बनते हैं तो जाति समीकरण को आप बस जीत के तौर पर देखिएगा, बाद में यदि आपसे कोई पर, किसी भी प्रकार की मदद चाहता है और विधानसभा में यदि किसी भी प्रकार का विकास कार्य होना है तो वहाँ आप सिर्फ विकास पर ध्यान दीजिएगा। ये अच्छी बात है। और मैं आपसे अंतिम में यह जानना चाहता हूँ, चूँकि आप काफ़ी समय से अपने पंचायत को जान रहे हैं, शिक्षा स्वास्थ्य का मुद्दा हर बार कोई ना कोई नेता उठाते हैं, प्रत्याशी उठाते हैं और इन्हीं मुद्दों पर अधिकतर चुनाव जीता जाता है। पर जो मुद्दा आपके विधानसभा से रिलेटेड है, जो मुद्दा स्थानीय आपके विधानसभा का है, उन मुद्दों पर प्रकाश डालना कितना जरूरी है?
देखिए, जीतने के पहले तो हर प्रत्याशी बोलता है मैं ये करूँगा वो करूँगा, उसको देखना पड़ता है, परखना पड़ता है, लेकिन मुझे परखने की ज़रूरत नहीं है। मैं जब दस साल से जनता के बीच में हूँ, प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ, मुझे एक एक व्यक्ति जानता है, पूरा प्रखंड का जो व्यक्ति मुझे जानता है वो इस बात को जानता है कि मुखिया जी ईमानदार हैं, इनके रहते किसी भी गरीब से एक पैसा नहीं लिया जाता है। और रही बात कि करने की, तो मैं जो कहता हूँ वही करता हूँ, जो कर सकता हूँ वही बोलता हूँ। अपने पंचायत में हम बोले थे कि मेरा अंतिम समय आते आते मैं हर गांव में हर टोले में जाके पूछूंगा कि अब काम कोई बाकी रह गया तो आप बतावे, और वो समय आ गया है। लगभग जो है मेरे वार्ड का कुछ ही वार्ड बचा है जिसमें कि काम है, नहीं तो हर काम को मैंने हर नली गली को ढलाई कर दिया है। तो ये चर्चा जो है पूरे प्रखंड में है, पूरे विधानसभा में है कि मुखिया सिलहन खजूरिया पंचायत जो है के तरह ही हमको होना चाहिए, या फिर जो है वैसे मुखिया को विधानसभा का प्रतिनिधित्व करना चाहिए, ऐसा जनता का मांग है और उसी मांग विकास के मुद्दे पर ही हम चुनाव लड़ेंगे।
सुभाष चंद्र भगत जी, मैं ये आपसे जानना चाहता हूं कि अब की जो राजनीति है इसमें युवाओं का हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा है। यदि कोई युवाओं को जोड़ता है तो ये उसकी सर्वप्रथम चाल होती है, मतलब युवाओं को अपने साथ लाना कहीं ना कहीं एक ज़्यादा इकट्ठा मतों को एक साथ लाने के बराबर है। तो आप क्या कह रहे हैं कि अब की राजनीति में युवाओं को आप जोड़ रहे हैं और युवाओं का क्या मदद मिल रहा है आपको?
निश्चित रूप से युवाओं को हम जोड़े हुए हैं और युवाओं के हम साथ रहते हैं। सोशल मीडिया पर हम काफ़ी एक्टिव हैं, आप मेरा फेसबुक अकाउंट देख सकते हैं, काफ़ी सारे युवक जो है मेरे साथ जुड़े हुए हैं और बराबर जो है उन समों का देखिए, आज का युवक जो है काम चाहता है, काम करने वाला नेता चाहता है, फोकस देने वाला वो लोग देख चुका, कहानी सुन चुका, अपने फादर से सुन चुका है, काम करने वाला नेता खोजता है और लोग देखता है हमको, मेरे फेसबुक के माध्यम से लोग जानता है कि डेली वहाँ काम हो रहा है, वहाँ रोज़ का रोज़ जो है लोग बोलता है और दूसरे दिन नारियल फूट जाता है और जो है आठ दिन के बाद काम वो ख़त्म हो जाता है।
तो इसमें कहीं संदेह लोगों को नहीं है। अब रही बशर्ते कि राजनीतिक पार्टियां अब कैसे लोगों को टिकट देगी उस पर निर्भर करता है।
और मैं अंतिम में आपसे यह कहना चाहूँगा कि जैसे आप kahalgaon विधानसभा से प्रत्याशी होने वाले हैं, आगामी विधानसभा में आप राजनीतिक मैदान में उतरिएगा और एक बड़े सीट के लिए जद्दोजहद कीजिएगा। तो मैं जानना चाहता हूं कि आप अपने विधानसभा के निवासियों से, अपने जनता से, अपने मतदाताओं से अंतिम में जाते जाते वक्त क्या अपील करना चाहते हैं, क्या आग्रह करना चाहते हैं?
हम सभी kahalgaon विधानसभा के सम्मानित जनता से यही अपील करना चाहेंगे कि 45 साल तक नरक में रख रह चुके, आप अपना ज़िंदगी भविष्य बर्बाद कर चुके, आप अपने आने वाले पीढ़ी, आप अपने आने वाले बच्चे का भविष्य बर्बाद न करें। kahalgaon की मांग है kahalgaon का बदलाव, चाहे प्रत्याशी कोई भी हो, हर कीमत पर बदलाव होना चाहिए। ये वंशवाद नहीं चलना चाहिए। इस वंशवाद को हमें ख़त्म करना होगा, तभी विकासवाद स्टार्ट हो सकता है यहाँ।
ये बहुत ज़रूरी बात कही आपने कि वंशवाद नहीं चलना चाहिए। किसी भी चीज़ में वंशवाद कहीं ना कहीं खतरनाक होता है, जहरीला होता है। और राजनीति में हो, खेल में हो, बिजनेस में हो, व्यापार में हो, किसी भी चीज़ में वंशवाद कहीं ना कहीं हमारे क्षेत्र को पीछे धकेल देता है। मैं अपने दर्शकों से आग्रह करूंगा कि यदि ये video आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, और यदि ये video आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।